जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, पिछले साल डिफेंस एक्सपो के दरमियान Rolls Royce और DRDO के बीच में जेट इंजनों को बनाने के लिए बातचीत शुरू हुआ था। फिलहाल इस कॉन्सेप्ट के तहत India के नेक्स्ट जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब AMCA के लिए 110 किलो न्यूटन वाला इंजनों का डेवलपमेंट किया जाएगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को Rolls Royce के साथ डेवलप किए जाने वाले इंजन के बारे में बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि भारत और Rolls Royce के बीच में किस किस तरीके के शर्त में इंजन के डेवलपमेंट के काम को आगे बढ़ाया जा रहा है और इसके बाद सैफरॉन या फिर अन्य कंपनियों के साथ भारत का जो बातचीत चल रहा है उसका फ्यूचर क्या होगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, India का एक बहुत बड़ा प्लान है जिसके तहत India AMCA एयरक्राफ्टों के लिए 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट वाले एक Jet Engine को को डेवलपमेंट के तहत बनाना चाहता है। इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए India और British aerospace engineering company Rolls Royce के बीच में भी पिछले साल एक समझौता हुआ था। फिलहाल समझौते के तहत दोनों देश ये नया इंजन के फिजिबिलिटी स्टडीज को आगे बढ़ा रहा है और स्टडी खत्म करने के बाद दोनों देशों के अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक जो काम के रिक्वायरमेंट है और जो Jet Engine का रिक्वायरमेंट है उसके बेस पे को डेवलपमेंट शुरू किया जा सकता है। दोस्तों, फिलहाल के जानकारी के मुताबिक इस इंजन के डेवलपमेंट के लिए India के तरफ से ही टोटल फंडिंग किया जाएगा जो करीबन 3 से 4 बिलियन डॉलर हो सकता है। और दोस्तों, इस फंडिंग में Jet Engine के डेवलपमेंट के अलावा कुछ की इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी शामिल है, जबकि ऑलरेडी DRDO के पास Jet engine related infrastructure present है। संभावित इसका भी इस्तेमाल इन इंजनों को डेवलप करने में और बाद में प्रोड्यूस करने में किया जा सकेगा। दोस्तों, दोनों देशों के बीच में इंजनों को डेवलप करने के लिए कई सारे शर्तों के ऊपर भी चर्चा हुआ है, जिनमें से कुछ शर्तों के ऊपर Rolls Royce एग्री भी हो गया है और बाकी शर्तों के ऊपर दोनों देश मिलकर सोच विचार भी कर रहा है। दोस्तों, ऐसे ही शर्तों में सबसे महत्वपूर्ण शर्त है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट मतलब आईपीआर। और कुछ रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि India इस इंजन के टोटल आईपीआर को अपने पास रखना चाहता है और Rolls Royce भी इसमें अब सहमति भर चुका है। इवन Rolls Royce जरूरी टेक्नोलॉजी को भी ट्रांसफर करने के लिए तैयार है। दोस्तों, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को लेके India और Rolls Royce के बीच में लगभग उसी तरीके का समझौता हुआ है जिस तरीके का समझौते में भारत में फिलहाल कार मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है। यहाँ पे जब कोई नया प्रोडक्ट का डेवलपमेंट होता है तो अगर प्रोडक्ट डेवलपमेंट के लिए किसी भी कंपनी की तरफ से फुल फंडिंग किया जाता है तो उस प्रोडक्ट के डेवलपर द्वारा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को फंडेड कंपनी के पास सौंप दिया जाता है। और ऐसे ही शर्तों के साथ भारत इंजनों के डेवलपमेंट के लिए पूरा पूरी फंड करने के लिए तैयार है। दोस्तों, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के समझौते को और आसान करने के लिए DRDO और Rolls Royce के बीच में जो ज्वाइंट वेंचर में नया इंजनों को लेके काम किया जाएगा, ये टोटली एक नया इंजन होगा, ना कि किसी एग्जिस्टिंग इंजन के बेस पे इसे निर्माण किया जाएगा। दोस्तों, इससे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को लेके फ्यूचर में कोई भी मुश्किलें नहीं आएगा।
इवन दोस्तों, इस तरीके के इंजन के डेवलपमेंट के लिए माना जा रहा है कि ऑलरेडी DRDO के पास जो टेक्नोलॉजी है मतलब कावेरी इंजनों को डेवलप करने के लिए DRDO द्वारा जिन इक्विपमेंटों का डेवलपमेंट किया गया था, उसका भी इस्तेमाल हो सकता है। जैसे कि इसमें इस्तेमाल होने वाला फ़ैन और full authority digital engine control system, जबकि कावेरी इंजन में इस्तेमाल कोर सेक्शन का इस्तेमाल इस नया इंजन में संभावित नहीं होगा और संभावित ज्वाइंट वेंचर में एक नया कोर का भी डेवलपमेंट किया जाएगा। दोस्तों, इसके अलावा इंजन के डेवलपमेंट के साथ साथ इसके फ्यूचर को भी ध्यान में रखा जाएगा। मतलब ये जो नया इंजन का डेवलपमेंट होगा, ये फ्यूचर में माइनर तब्दीली के साथ अलग वर्जन में भी कन्वर्ट किया जा सकेगा। दोस्तों, इसमें ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी हद तक रखा जाएगा और समझौते के तहत इसका जो कोर सेक्शन का डेवलपमेंट होगा, ये कम से कम 20 प्रतिशत अधिक थ्रस्ट जनरेट करने वाले कोर में भी तब्दील किया जा सकेगा, जो फ्यूचर में DRDO के तरफ़ से सिंगल इंजन जेट के इंजनों को निर्माण करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा। मतलब माइनर तब्दीली के साथ इन इंजनों के थ्रस्ट कैपेबिलिटी को बढ़ा के इसका इस्तेमाल सिंगल इंजन फाइटरों में भी किया जा सकेगा। जैसे फाइटरों का डेवलपमेंट फ़िलहाल India द्वारा किया जा रहा है और जिसे हम Tejas mark one mark one A और मार्क टू के नाम से भी जानते हैं। फ़िलहाल ऐसे एयरक्राफ्टों में अमेरिकी निर्मित इंजनों का इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन आने वाले समय में संभावित नया हाई थ्रस्ट इंडिजीनियस इंजनों के द्वारा इसे रिप्लेस कर दिया जाएगा। दोस्तों, इसके अलावा शर्तों में इंजनों के आर एन डी मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट और टेस्ट को India में करने का भी इरादा रखा गया है, जबकि इंजनों को डेवलप करने के लिए यूके बेस्ड Rolls Royce के इंजीनियरों द्वारा टेक्निकल असिस्टेंस और बड़े हद तक मदद किया जाएगा तो वहीं पे इसके मेजर सेक्शन का डेवलपमेंट भारत में ही करने का इरादा रखा जा रहा है। दोस्तों, इसके लिए DRDO द्वारा एक नया इंजन कॉम्प्लेक्स का भी निर्माण किया जा रहा है और संभावित यही पे ही इंजनों के मेजर डेवलपमेंट का काम किया जाएगा, जबकि डेवलपमेंट के अलावा इंजनों के संपूर्ण टेस्ट का कार्रवाई भी भारत में ही करना है। भारत में इन इंजनों का परीक्षण मतलब ग्राउंड बेस और एरियल बेस दोनों तरीके का परीक्षण ही किया जाएगा, जिनमें कमर्शियल एयरलाइनर के द्वारा इंजनों के हाई ऑल्टीट्यूड ट्रायल और इवन एमसीए जैसे एयरक्राफ्टों में इसका इंस्टॉलेशन करके भी ट्रायल किया जा सकता है। दोस्तों, माना जा रहा है कि इंजनों को टेस्ट करने से पहले ही DRDO के तरफ़ से संभावित एमसीए के प्रोटोटाइप को भी निर्माण कर लिया जाए, ताकि इन प्रोटोटाइपों में इंजनों के टेस्ट को भी संपूर्ण किया जा सके, ताकि इंजनों के खामियाँ और खूबियों के बारे में जानना संभव हो और प्रोटोटाइप से आगे बढ़ के इसके जो ऑपरेशनल वर्जन है उसमें भी बेहतरी लाया जा सके। दोस्तों, टेस्ट और आर अगर भारत में होगा तो इससे आने वाले समय में अपना खुद का 100 परसेंट इंडिजीनियस इंजनों को डेवलप करने में भी काफ़ी हद तक मदद मिलेगा और इसके रिसर्च डेवलपमेंट और टेस्टिंग के लिए जो फैसिलिटीज़ का निर्माण किया जाएगा, उसका भी इस्तेमाल इंडिजीनियस इंजनों के लिए किया जा सकेगा। तो दोस्तों, इसके साथ अब सवाल उठने लगा है कि अगर Rolls Royce के साथ भारत टेक्नोलॉजिकल फिजिबिलिटी स्टडीज़ के तरफ़ आगे बढ़ चुका है और इतने सारे शर्तों के साथ Rolls Royce भारत में इंजनों को निर्माण करने के लिए तैयार है तो अब अन्य देशों के साथ भारत इंजन डेवलपमेंट के लिए जिन एग्रीमेंटों के साथ आगे बढ़ रहा था, उन एग्रीमेंटों का अब क्या होगा? दोस्तों UK based Rolls Royce company के अलावा भारत, France के सैफरन और अमेरिका के जनरल इलेक्ट्रिक जैसे कंपनियों के साथ भी बातचीत में था। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि France के सैफरन की तरफ़ से भी भारत के जरूरतों को पूरा करने के लिए इंजनों के डेवलपमेंट का ऑफ़र किया गया है।
जिनमें Rolls Royce के ऑफ़र के जैसे इतना ज़्यादा लचीलापन तो नहीं है, लेकिन फ़िलहाल अगर देखा जाए तो इसके द्वारा भी भारत अपने इंजनों के ज़रूरत को थोड़ा बहुत पूरा कर सकता था, लेकिन संभावित भारत को इतना ज़्यादा अपर हैंड नहीं मिलता। सैफरन कंपनी के शर्तों के मुताबिक भारत को लिमिटेड टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र किया जा सकता है और वो भी एम एटी इंजनों के बेस पे। मतलब जहाँ पे भारत इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को आसान करने के लिए किसी अन्य इंजन के बेस पे इंजनों को बनाना नहीं चाहता है, बल्कि पूरा पूरी एक नया इंजन को चाहता है तो वहीं पे France का ये ऑफ़र भारत के शर्तों के साथ मैच नहीं होता। जबकि दूसरी तरफ़ France के तरफ़ से टोटल टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और कोर रिलेटेड टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र को लेकर भी कई बार अनाकनी किया जा चुका है। France भारत को m88 के बेस पे बना हुआ हाई थ्रस्ट इंजन प्रोवाइड करना तो चाहता है, लेकिन भारत के कई सारे शर्तों को मानने से अभी भी मुकर रहा है। तो दोस्तों, ऐसे में माना जा रहा है कि अगर Rolls Royce के इंजनों को भारत द्वारा चुना जाता है और उसके तहत आगे बढ़ा जाता है तो France के लिए भारत के इंजन मार्केट में अपने पकड़ को मज़बूत करने का मौका छूट जाएगा। मतलब भारत जो आने वाले कई दशकों तक इंजनों को निर्माण करने के इरादे में आगे बढ़ रहा है, उसमें France का संभावनाएँ घट जाएगा। जबकि दूसरे तरफ़ अमेरिकी कंपनी का भी लगभग एक ही तरीके का शर्त है, जहाँ पे ज़्यादातर इक्विपमेंटों के टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के लिए कंपनी तैयार नहीं है तो वही पे माना जा रहा है कि Rolls Royce के इन ऑफरों के बाद इन दोनों कंपनी का ही संभावनाएँ अब ना के बराबर हो जाएगा। तो दोस्तों, कुल मिला के Rolls Royce के साथ भारत जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है, इससे हम अभी से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर कोई बड़ा मतभेद ना हुआ तो एएमसीए के इंजन के लिए DRDO और Rolls Royce ज्वाइंटली काम करेगा, जो खाली एएमसीए के ज़रूरत को पूरा नहीं करेगा, बल्कि आने वाले समय में भारत के हर तरीके के फाइटर एयरक्राफ्ट के इंजनों के बेस भी बन सकेगा। इवन इसके बेस पे कई अन्य इंजनों का भी डेवलपमेंट किया जाएगा और संभावित भारत आने वाले समय में इसी इंजन के बेस पे अपना खुद का 100% इंडिजीनियस इंजन भी डेवलप कर ले। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।